नमस्कार, वेलकम टू राधे राधे प्रडक्शन, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि घर पर लेटी सूट, कुर्ता या साड़ी एक साथ कैसे ड्राइ क्लीन करें मशीन अंदर से गंदी है तो इस तरह साफ पानी डालके से साफ कर लें पाइप को हुक में डालें कपड़े को चेक करें कपड़ा कहीं से फटा हुआ तो नहीं है कपड़ा कहीं से गंदा है तो वहाँ से पकड़ के रखें सलवार के पोचे गंदे हैं उन्हें अपने हाथ में रखें और सलवार को पैट्रोल में डुबा दे दोनों पोचों को पकड़ के आपस में रखड़ें इस पर ब्रश ना लगाएं क्योंकि उससे कपड़ा फटने का डर रहता है ये क्रेप का कपड़ा है अगर कपड़ा जादा गंदा है तो कपड़े को 10 मिनट तक पैट्रोल में रखें अगर कम गंदा है तो 5 मिनट तक पैट्रोल में रखें बाल्टी में ही कपड़े को उल्टा करें कपड़े का जादा से जादा पेट्टोल बाल्टी में निचोड़ ले और उल्टा करके वाशिंग मशीन में डाल दे इसी प्रकार दूसरे कपड़े के साथ भी यही प्रोसेस रिपीट करें यह सिल्क का कपड़ा है इसे चेक करें एक बार इस कुर्टे का गला गंदा है तो गले को अपने हाथ में पकड़ के रखें और दोनों तरफ से आपस में रगड़ें दोनों बाजू में के निचले भाग को पकड़ें और आपस में रगड़ें इस बाल्टी के अंदर इंडस्ट्रियल पेट्रोल है इसे वाइट एमट्यो भी कहते हैं जो डाइकलीन करने के काम आता है गाड़ी का पेट्रोल इसमें इसमाल ना करें कपड़े कोल्टा करके जादा से जादा तेल निकाल लें और वाशिंग मशीन में डाल दें इसी प्रकार से ये मटका सिल्क कपड़ा है ये बहुत ही कच्चा कलर है इसे चेक करें इस सल्वार के भी पोचे पकड़ें और आपस में रगड़ें कुछ ही मिंटों में पेट्रोल मैल साफ कर देगा इस बात का ध्यान रखें कभी भी सिल्क के कपड़े पर स्टीम प्रेस नहीं होती है ये भी मटका सिल्क कपड़ा है इसे भी चेक करें अगर कुछ पाउडर या मिट्टी लगी है तो उसे रगड़ के साफ कर लें क्योंकि ये पेट्रोल में साफ नहीं होते पेट्रोल में सिर्फ हलकी बुलकी मैल साफ होती है कोई भी चीज चिपकी हुई है वो पेट्रोल में वाश नहीं होगी पेट्रोल में कितने भी कलर के कपड़े डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ये कॉटन का पल्ला है, इन सभी कपड़ों को इकठे डाल सकते हैं हलकी स्पीट वर्न मशीन चलाएंगे, पाइप को हाथ में पकड़ेंगे और सारा तेल जमा कर लेंगे ये हम इसले कर रहे हैं ताकि कपड़ों में से एक्सेस पेट्रोल निकाल सके ये सिल्क साड़ी है, इसका फॉल चेक करें, अगर फॉल गंदी है, तो फॉल को इस तरह पकड़ें जिस तरह रादे जी ने पकड़ रखा है और फिर सारी को पेट्रोल में डुबो दें, फॉल अपने हाथ में पकड़ के रखें फॉल को दो भाग में कर आपस में रखड़ें अब मशीन में जो कपड़े हैं, पहले उन्हें सुखाएंगे, इन्हें धूप में सुखाएं ताकि पेट्रोल जादा से जादा उड़े और स्मेल भी जल्दी चली जाए आप देख सकते हैं, हम ये काम घर के अंदर ही कर रहे हैं ड्राइकलीन कोई मुश्किल काम नहीं है, इसे कोई भी कर सकता है, कोई हैवी मशीनरी की ज़रूरत नहीं है ये जॉर्जेट की साड़ी है, इसमें वर्क हुआ है इसमें से जो धागे निकल रहे हैं, वो मशीन में चलाने के बाद निकल जाएंगे ये धागे इसलिए निकल रहे हैं, क्योंकि इसे मशीन में तेज गती पर चलाया गया है पेट्रोल का रंग एकदम काला हो चुका है, क्योंकि कपड़े का मैल पेट्रोल में चला गया है इसी तरह प्रोसेस को रिपीट करते हुए साड़ी को चेक करें, इसी तरह फॉल को पकड़के पेट्रोल में डुबो दें ड्रैकलीन करना बहुत ही इजी है, बस कपड़े को समझना है कि कौन सा कपड़ा कितना मशीन में चलाना है कम चलाना है कि जादा चलाना है अगर किसी को दिक्कत आ रही है, घर पे ड्रैकलीन कर रहा है और उसे समझ में नहीं आ रहा है तो हमने description में जो phone number दिया है उस पर call करके पूछ लें जिस साड़ी में work हुआ है, star लगा है या embroidery हुई है उसे इस सरह पकड़के इकठा करेंगे अंदर और उल्टा करके machine में घुमाएंगे हम इसे machine में इसलिए चला रहे हैं क्योंकि इस पर कम work हुआ है हेवी work वाले कपड़े को हम machine में नहीं चलाएंगे, उसे रसी पर टांग के नीचे बाल्टी रख देंगे जिसमें सारा तेल गिरकर इकठा हो जाएगा work जो हुआ है इसमें, उसे अंदर की side fold करके machine में डालेंगे, ताकि ये machine की body से touch ना हो और खराब ना हो इसे machine में थोड़ा सा चलाएंगे, ताकि embroidery के चो धागे हैं वो टूटे ना फिर इसे बंद करेंगे, pipe से petrol निकालेंगे, फिर थोड़ा चलाएंगे, फिर बंद करेंगे अब हम आपको तेल से washing machine को साफ करने का तरीका बताएंगे, क्योंकि तेल से कपड़े का मेल साफ होता है, तो ये washing machine का मेल भी साफ कर देता है इसी तरह थोड़ा सा petrol इसमें डालेंगे machine में जो तेल रह जाता है, उसको निकालने के लिए इसमें पानी डालेंगे और पानी वाला तेल भी बाल्टी में डाल देंगे, और कुछ देर ऐसे ही छोड़ देंगे तेल में जो मेल है, वो नीचे आ जाएगा, उपर से तेल रह जाएगा उसे container में वापस डाल के बंद कर देंगे तो हम आशा करते हैं, वीडियो आपको पसंद आया होगा हम आगे भी ऐसे useful वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे हमारा next वीडियो को notification पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon भी प्रेस करें अगर आपको कोई दिक्कत आती है या कोई suggestions देना चाहते हैं हमने जो description में number दिया है आप उस पे हमें call कर सकते हैं धन्यवाद